सारे दुनिया कहती है कि हार माले तुझसे नहीं हो पाएगा, दिल धिरे से कहता है कि एक बार कोशिज कर तुझसे जरूर हो पाएगा, तुझसे जरूर होगा दोस्तो आज उनों बात करने वाले हैं इतिहास, इतिहास कहते किसी हैं और इसके सारे जनकारी के बारे में दोस्तो आज बात करेंगे कि इतिहास को कितने भागों बाटा गये हैं ठीक है, पहले जानते हैं दोस्तो आज हम लोग दोस्तो मैप के साथ साथ स्टड़ी करेंगे त उन सारे प्रश्णों का जबाब आप दे सकते दोस्तों तभी वीडियो को देखिएगा जिया दोस्तों तो आज बात करते हैं दोस्तों बात करेंगे मैप के साथ आज चटड़ी करेंगे ताकि आपसे बैतरीन तरीके से में समझा पाऊं ठीके बस दोस्तों दस से 20 मिटों के वीडियो में बने रहेगा आप सभी कहीं भी बैट करके ठीक ना उसके बात समझ में नहीं तो फिर बोलिएगा कि तुम्हारा वीडियो समझ में नहीं आता है तुम कैसे बीडियो बना इतना चैलेंज के साथ काता दोस्तों कि जितना मेरा एक्सप्रियेंस में उतना दोस्त को कहा जाता इतिहास के पीता हेरो डोटस को कहा जाता है लाइन बे लाइन दोस्तों सारे कोशन को मैं यहां पर लेखूंगा आप सभी लिखते चलिएगा इतिहास के पीता हेरो डोटस हेरो डोटस को कहा जाता है इतिहास के पीता हेरो डोटस को कहा जाता है जिनों ने इतिहा के बारे में जनकारी दिया था जिनका जन्म दोस्तों 400 464 इसापूर इनका जन्म हुआ था और 425 इसापूर दोस्तों इनका मिर्द草 हुआ ये भी बात दोस्तों इनके լारे में जान लिजेगा इतिहास के पिता हेरो डोटस को कहा जाता है अब आता है दोस्तों अब आता है कि इतिहास कहते किसे है तो अतीत के जनकारी को अतीत के अध्यन को यानि की पुराने यानि की लाखों हजारों साल पहले किये अध्यन को दोस्तों इतिहास कहते है क्या कते दोस्तों इतिहास कहते ह कि तुम इतिहास परोड़ ठीक है, इतिहास कहते कि से यह बता दो, तो आब सभी को बोला है दोस्तों कि अतीत के जनकारी को, अतीत के अध्यन को इतिहास कहा जाता है, इतिहास के पीता हेरोडोटस को कहा जाता है, ठीक है, तो इतिहास यानि कि दोस्तों हिस्ट्री, ठीक है, इंगलिस में दोस्तो इसको अंग्रेज इसको हिस्ट्री बोलते हैं इसको जानती होगे आप से तो इतिहास को दोस्तो जानकारी के लिए सुभिधा के लिए इसको तीर भागों में बाटा गया पहला था प्राग एतिहासी काल दूसरा था आद एतिहासी काल तीसरा था इतिहा हासी कल को छोटा लाइन में करके बता दियागे जहांसावंसविखो पूर रूप से जनकारी नहीं मिल पाती है वहां पार तो हम दोस्टों पहले हो बात करेंगे प्राग एतिहासी कल जिसमें पुरा पसाण कल स्थख़न अजम लोग कभर करेंगे गें आदे एतिहासी काल में आता है सिंदू सबेता जो की सानी के द्वारा दोस्तों खोजा गया था 21 में सिंदू सबेता कांसा और हरपा सबेता हरपा सबेता दोस्तों जो की दैराम सानी के द्वारा खोजा गया था ठीक है तो इसके बारे में बात करेंगे उसके बाद दोस्तो प्राचीन काल मद्य काल और अधोनी काल के बारे में उनों को बात करेंगे ठीक है तो प्राग एतिहासी काल किसे करते तो प्राग एतिहासी काल दोस्तो ये पहला इस समय का इतिहास का ये पहला समय था दोस्तो जि उस समय जो वो लोग थे वो इतना पढ़े लिखी भी नहीं थे दोस्तों उस समय कुछ थाई नहीं पढ़ने का था बात ही छोड़े दोस्तों कुछ थाई नहीं मतल़ कि इन लोगों ने यहां पर दोस्तों बात करें तो न लिखी था न पढ़ने की दोस्तों वहां पर तो आया दोस्तों पसाण काल पसाण काल आया ठीक है तो अब दोस्तों हेडिंग डाल दीजेगा क्या पसाण काल क्या था दोस्तो पसाण का इसको मैं दोस्तो मिटा देता हूँ क्योंकि दोस्तो अब अच्छी तरीके से पसाण काल को मैं लोग पढ़ते चलेंगे पसाण काल के बाद आएगा पूरा पसाण काल मद्य और नौफ ताम रहाएगा ठीके तो इसको दोस्तों में मिटा देता हूँ ताकि आप सभी अच्छे तरीके से आगे उसको कर पाएं ठीके आता है दोस्तों पसाण काल पसाण काल को दोस्तों अश्टोन एज भी बोला जाता है अश्टोन पिरियड भी दोस्तों बोला जाता है क्योंकि दोस्तों अश्टोन पिरियड इसलिए इसको बोला जाता है कि इस समय ये दोस्तो ऐसा समय था जिसमें जो आदी मानों थे वो पत्थर से बने हुए ओजार और हतियार का दोस्तो परियोग करते थे पाले दोस्तो इस काल की बात करें पसाण काल में दोस्तो पत्थर से बने ओजार पत्थरों से बने ओजार बने ओजार, बने ओजार, ओजार की बात करें दोस्तों, जैसे कि अगर पाले के जो लोग थे, क्या करते थे, जानवर मार के खाय करते थे, तो उन लोगों को काटने के लिए क्या करते थे, पले चोक-चोक हतियार होता था, किसका, पथल का, तो उसी से दोस्तों अपना क्या क करके उजमें लाते थे यानिकी पर्यूब करते थे ठीक है तो पसाण काल को दोस्तों इसलिए दोस्तों पसाण बोला गया इसको क्योंकि इस काल में मनुस्य जो आधी मानों थे वो क्या करते थे पथरों से बने ऑजार का पर्यूब करते थे और उसे से दोस्तों क्या करते थे ठीक है और इस पूरा पसान काल में दोस्तों आग का भी खोज हो गया था पूरा पसान काल में आग का पूरा पसान काल में आग अग हो गया ठीक है उसके बाद आता है दोस्तों पूरा पसान काल हो गया प्राग एतिहासी काल में ने बताया कि प्राग एतिहासी काल में जो कुछ भी नहीं जानते थे उसके बाद दोस्तों धीरे-धीरे समय बीता उसके बाद जो पसाण काल है दोस्तों इसको पसाण काल इसलिए बोला गया अस्टोन पिरियड इस काल में दोस्तों पथरों से बने हुए औजार का परियोग करते थे आधी मानों अपना जानवर को मार और काटने के लिए खाने के लिए पहले कच्चे ही मांस खाते थे लो पहले क्या करते दोस्तों कच्चे मांस खाते थे उसके बाद दोस्तों पूरा पसान काल बाद करते दोस्तों उसके बाद पूरा पसान काल यहां पर दोस्तों मिलेक देता हूं इसी को पूरा पसाण कल होगे पूरा पसाण कल यही कि पूरा पसाण कल को दोस्तों बोला जाता है पूरा पसाण कल अब देखिएगा अब बात करतें दोस्तों पूरा पसान काल की ठीक है अब बात करतें किस के बारे में दोस्तों पूरा पसान काल की पूरा पसान काल में किस किस का खोज हुआ दोस्तों किस किस का खोज नहीं हुआ अब बात करतें किस के बारे में पूरा पसान काल तब पूरा पसान काल जो काल था दोस्तों 25 लाग से लेकर के 12000 तक चला था था यह क्या के मतलब तो जानते हो अगर हम 12 के लिग दे ता आप से पता हो दोस्तों कि के का मतलब 1000 होता है यूटूब पर दोस्तों ऐसे यूटूब चल गया है अब चल रहा है तो आप सभी को 1000 और 2000 में कोई दिकत नहीं होता होगा क्योंकि दोस्तों YouTube सारा दिया हुए ठीक है ना जानते हो आप देखिए यह जो पूरा पसाण काल था दोस्तों वो 25 लाग से लेकर के 12,000 तक चला था ठीक है तो इस काल में क्या हुआ पूरा पसाण काल में पहले तो आदी मानों थे तो सलाववो लोग आपना चला क्या करते थे जाते थे घूमने फिरने अपना 忘 enorm क्या करते उपना जानों को मार कर खाते थे और कि पूरा पसाण काल में वो कि ना सबसें पहले जो मानों का दोस्तों आगमर हुआ था मतों आया थे जो सबसें पहले मानों कहा देखा गया throughout the United आफ्रिका में पाली बार दोस्तों मानव को देखा गया था, मनीं कि जो खोज़ करने वाले थे, तो वहां के दोस्तों कहते हैं न, ओखाना बदोस्त थे, खाना बदोस्त कहने का मतलब, लिख निज ज дней घाए यहां पर, मैं लिख देता हूँ, आदी मानव, कहा पर दोस्तों, तो अफ्रिका में अफ्रीका बिक्वे कहां व्रतो है और वह क्या थे दूस्तों खाना वर्दोस थे खाना वर्दोस खाना वर्दोस कहन भदोश कीDRA यंदि आ गोई खाना बदोस्वा साकी किसे कशिए तो खाना बदुस्यक्राइब करने का मतलब अगर आज कろう के लोगों को तो क्येकरते बाल बच्चों के लिए दोस्तों बचा कि रहे रहें ग्रदवर बना करते हैं आज के लोगों में लेकिन पहले के जो आधी मानों थे उनका ये कुछ नहीं था पसु के समान थे और पहले के जो लोग थे बस घाना पर डीपरिड कर दे थे थे हमलों के खाना ए ओर जीना और कुछ पताङर नहीं था कि अमनों को कुछ करना भी है, कि मतलग कि घर बनाना है, घर नहीं बनाना है, रहने के लिए कुछ करना है, नहीं करना है, यह कुछ भी नहीं था, बस यह था, कि खाना खाना है, पेट भरना है, और दबा करके सोना है, और मस्ती करना है, पहले यह था, आज के नहीं अब अब 104 ले लगए उसके में पांच आजाना फॉर इस नहीं था कि खाना ख़ाऊ ऑर बस पेट की और सा दॉंछ करतukt करें थे हैं कि साना ज़सरा ब्लीत खाना बदोस्ति अब बात करें दोस्तों इसमें क्या हुआ उसके बाद दोस्तों आता यह हो गया पूरा पसान काल तो पूरा पसान काल के बाद आता है दोस्तों 9 पसान काल यह हो गया भारत के नक्सा तो यहां पर दोस्तों क्या हुआ था यहां पर दोस्तों पूरा पसान काल में पूरा पसान काल में मध्य पर देश में दोस्तों यहां पर यहां पर क्या होगे दोस्तों मध्य पर देश होगे यहां पर दोस्तों मध्य पर देश यहां पर तो मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के भीम बेटका में किसमें दोस्तों भीम बेटका तो भीम बेटका में दोस्तों क्या हुआ था ना कि आप चीतर देखने को मिला था क्या मिला था दोस्तों चीतर देखने को मिला था तो चीतर किसका अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश के भीम गूफ के गोफा में भींबेटका मन्द्य बेटका में एंग गूफा था जिसमें एक पथर पर दोस्तु चित्र बनाया हुआ था तो वो चित्र था किसका दोस्तु तो पहले चित्र किसका बना सकते है आप ही लोग सोचे हैं किसका तो पहले तो दोस्तु वो थे आदी मानो जो कि बनाना संभव था कियों कि अच्छी तरी इस नहीं बन पाएगा तो जानवर का बनाना असान होता था ठीक है जानवर का बनाएथ तो यहां पर दोस्तों याद रखेगा जो चितर बना था पहली बार मध्य परदेश के भीम बेटका में चितर बनाए में मैं यहीं बताया है कि पहली बार जो मानव आए था वह अफ्रीका में देखने को मिला था जो कि खाना बदोस था खाना बदोस था कि घर से और मतलब नहीं था बस हां यह था कि जानौर कमारना है और खाना है बस पेड़ भारने और कुछ नहीं था ठीक है तो पहले कि यह हो गया उसके बाद मैंने बता है कि मद्य परदेश के भ लोड़ेा नहीं की कपडा बनेगा तो कहाँ बना था दो फो फैफ्री बना था ठीक है उसके बाद करतें दोस्तों मद्य ध्य पसाणकाल की बात करते हैं यह कितने तक चला था यह चला था 12.000 से ले करके 5000 के बीच में हुआ चलते थे खाना पीना अपना प्रक्रिया जा रही था ठीक है ना इसमें कोई ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिला बात करें मद्धफसाण काल की तो इसमें कुछ ज्यादा देखने को नहीं मिला जो कितने तक चला था 12,000 से लेकर के 5000 के बीच चला था ठीक है तो उसके बाद आता है हमारा नौ पसाणकार कौन आता है दोस्तों नौ पसाणकार इस काल के बारे में स्वार्पतम जनकारी जो दिया था करसाइल ने दिया था मध्य पसाण के बारे में जो जनकारी दिये थे करसाइल नमक एक ब्यक्ति थे जिन्होंने इसका जनकारी अठारो सो शर्षट इसी में दिया था हथियार छोटी आकार क्या होते थे देखिए अब क्या हुआ कि कुछ मनुसे जो आधी मानों पहले के थे तो पहले तो बड़ा-बड़े हथियार बनाते होंगे जबकि पूरा पसानकाल में थे ठीक है ना पस अब आता है दोस्तो ना पसानकाल अब आता है ना पसानकाल हेटिंग डाले जैगा ना पसानकाल ठीक है अब देखते हैं कि ना पसानकाल में क्या क्या हुआ 9 पसान का दोस्तों ये समय जो था वो कम चला था लेकिन इसमें बहुत सारे चीजों का दोस्तों क्या हो गया खोज हुआ इसमें क्या हुआ दोस्तों बहुत सारे चीजों का क्या हुआ था खोज हुआ था जो कि 5000 से ले करके 3000 के बीच में चला था कितने के बीच में चला था दोस्तों तो 5000 के 5000 से ले करके 3000 के बीच में चला था लेकिन ये कम समय था लेकिन इसमें बहुत सारे चीज़ों का खोज हुआ दोस्तों बहुत सारे चीज़ देखने को मिला ठीक है न तो इसका इसमें बात करें दोस्तों कि बहुत सारे चीज़ों का क्या हुआ दोस्तों देखने को मिला हम सभी को तो नौ पसाण काल इस काल में दोस्तों आप सभी की बात करूं तो इस काल में क्रिसी देखने को मिला क्रिसी भी द समझ लीजिएगा मतलब कि भारत का नक्सा ठीक ना ऐसा नहीं रहता है लेकिन थोड़ा सा समझ लीजिएगा इसको बनाई देते हैं ठीक है यहां पर देखिए नौ पसानकाल में दोस्तों खेती जो खेती का जो साथ छे मेरा था दोस्तों खेती का बात करें क्रिसी का दोस्तों ना यहीं कि खेती का तो ओ कहां पर मिला था दोस्तों तो 7000 इसापूर मिला था, 7000 इसापूर खेती का जो मिला था, 7000 मिला था 9 पसाण काल में, ठीके 9 पसाण काल में, क्रिसी पहली बार मेहर गड, मेहर गड में दोस्तो, पहली बार क्रिसी देखनों को मिला था, कहाँ पर, तो मेहर गड में मिला था दोस्तो, जो की यहाँ पर है, गेहु का क्रिसी जो था मिला था देखने का खेती ठीके उसके बाद बात करें दोस्तों गेहु जो भी मिला था और सबसे पहला जो पालतू जानवर था दोस्तों कौन था कूता था पालतू जानवर की बात करें दोस्तों पालतू पालतू कौन था दोस्तों कूता था ठीके बात करें दोस्तों यहां पर पहिये का खोज हुआ उसके बाद बात करें दोस्तों तंबा का भी खोज हो गया तंबा का और पहली बात दोस्तों जो तंबा से बनाने वाला जो हत्यार था वो कुलहारी बनाया गया था क्या बनाया गया था दोस्तों कुलहारी बनाया गया तो जानौर को मारने के लिए ठीक है तो इसलिए कुलहाडी बना गया था पहली बार उसके बाद बात करें दोस्तो यूपी में दोस्तो यहां पर देखिएगा यहां पर यूपी में यहां पर यूपी में दोस्तो कोल डी हवा है क्या दोस्तो कोल डी हवा यूपी में दोस्तो क्य मिला था चावल का साथ छे दोस्तों देखने को चावल का साथ छे मिला था मैंने बताए दोस्तों अभी पीछे बताया था कि यहां पर मद्य पर्देश में भीम बेटका में दोस्तों चीतर देखने को मिला था ठीक है चीतर भीम बेटका में देखने को मिला था यहां पर मद्य पर्देश में और एपी में दोस्तों कोल्डी हवा एपी में कोल्डी हवा में दोस्तों चावल का साथ छे मिला था आप सभी इस बात का था या जानवर का था ठीक है कंकाल का खोज दोस्तों मदरास में किया गया था ठीक है उसके बाद-बाद करते हैं यहां पर देख लिएगा जो जो था अगर पूछ ले जाए दोस्तों पहली बार जो कहां देखने को मिला तो पहली बार जो दोस्तों इरान इरान में मिला थ साथidelुस था गेव हूं कहाँ पर मेहरगड मेहरगड में मिला था गेव jos यहां पर दोस्तों मेहरगड देखने यह मिल जाता है ठीक है न मेहरगड उसके बात बात करें दोस्तों चावल तो चावल को मैंने अभी बताया यहां पर UP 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 ठीक है तो नौ पसाण काल में क्या हो दोस्तू कि क्रिसी का खोज हुआ जो कि 7000 इसा पूर हुआ इसके बाद पालतु जोता कुता था पहिया तामबा का खोज हुआ उसके बाद दोस्तो जौ इरान में गेहू मेहरगड में चावल कोलडिहावा में अब बात मैंने यहाँ पर दोस्तों देखें मेहरगड में क्या हुआ था दोस्तों गेहूं का साथ मिला था मेहरगड में मेहरगड में गेहूं का साथ मिला था ठीक है यहाँ पर दोस्तों जम्मू का समीर में जम्मू का समीर में दोस्तों बुर्ज होम है क्या दोस्तों बुर्ज होम बुर्ज होम और इहांपर बुर्ज होम में के मिल था यहां पर माली के सास साथ इहां पर ना टेकरेत आ mapped के मिला था दोस्तों अगोद। का साथ जी मिलता है दोस्तों जिसमें क्या हुआ था माली के उनके कुटों भी दिया करते यहां पर वहां पर माली के साथ कोतों की भी दफना दिया करता था ठीक है ना तो पहले का था अब तो नहीं होता है ठीक है ना ऐसा कोई बाद नहीं लेकिन क्या होता है कभी कभी दोस्तों कि जो मालीक अगर कोते के मर जाते हैं जो मालीक अपने कोते से बहुत प्यार करता है और मालीक मर जाता है तो क दोस्तों क्या मिला था माली के साथ कुते का दफनाई होगा साच मिला ठीक है और दोस्तों चिरोद जो कि बिहार में दोस्तों चिरोद यहां पर लिख देते दोस्तों कि यहां पर यहां पर चिरोद और चिरोद में दोस्तो हडियों का साच मिला था हडियों के साच मिला था दोस्तो प्रचूर मात्रा में यानि कि बहुत मात्रा में दोस्तो हडियों को साच मिला था लेकिन दोस्तो यह नहीं वहां पर पता चल पया कि मनुस्य का हड़ी है या मनुस्य का भी इसमें हड़ी है यह जानवर का भी इसमें हडी मिला हूद क्योंकि ज़्सक्डोफ अगर हडीस सिर्फ मिले तो मतल्य लोग दो ब्लкої होग कि यार मनुष्य, किसमें दूस्तों में मानाओं कि हड़ी मिले लेकिन यह पाता चल गया कि हाँ यह वहाँ inveWell is a का हड़ी है असपस्ट रूप से वह क्या हो रहा था दिखाई दे रहा था कि हाँ यह मनुस्य का अटीर यह आख की अच्छे तरीके से दाफनाया गया था नहीं तो सला पाले गया किसी का गोड़ उधर पड़ा है कि किकिकी का पैर उधर है किसी का सीरे नहीं है से वो पाता चलता था कि हाँ ये मनुस्य के कांगाल ही है ठीक है वहाँ पर पाता चल गया कि हाँ ये मनुस्य कहीं कांगाल ठीक है तो आज दोस्तों हम लोग ने यहां तक पढ़ा नो पसाण काल के बारे में कल दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे अब देखिए जो तामर पसाण यह दोस्तुं का था यह पसाण का यह अंतीम आथा जिसमें को टमबा की खोज गए था अब इसके बाद कि वह यह दोस्तों हणा गाया ठीक है ना उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे दूस्तों हडपाखा बेता हडपाश आप के के जैन्द जैवारा